Wittylicious reviews पर if you want to keep eyes on, so please subscribe करते वक्त प्रेस द बेल आइकन. खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, बट रंग बदलते हुए न तो मुझे लोग अच्छे लगते हैं और न ही खरबूजा। तो आज खरबूज की नहीं तरबूज की बात करेंगे, दैट टू चमकता हुआ तरबूज, I mean TWINKLING WATERMELON. But उससे पहले time for shout out. So आज का शाउट आउट है कोरियन वीमिक्स के नाम। टाइम ट्रेवल ड्रामास तो तुमने बहुत से देखे होंगे, पर ये वाला कैसे यूनिक है वही तो मैंने तुमको बताना है आज। ये लड़का कोडा होता है, चाइल्ड ऑफ डेफ एडल्ट्स, मतलब उसके mummy papa and also brother बोल सुन नहीं सकते। So he is the only link जिसके थ्रू इसकी फैमिली इस वर्ल्ड से कम्युनिकेट कर सकती है। लड़का बड़ा आज्ञाकारी संस्कारी है, पर उसके अंदर म्यूजिक की चिंगारी है जो बचपन में ये बाजे बेचने वाले अंकल ने उसमें जला दी थी। उसी चिंगारी कोई भड़के के चक्कर में फैमिली से छुपकर सड़कों पर गाने गा रहा होता है, पर पापा आकर उस चिंगारी को रिस्पॉन्सिबिलिटीज का पानी डालकर बुझाना चाहते हैं।
पापा, पापा, पापा।
सुनाई दे रहा है, बहरा नहीं हूँ मैं।
फिर ये गुस्से में निकल जाता है और कुछ दूर जाते ही आसमान में दो चंदा मामा निकलते हैं। फिर ये मामा इस लड़के को मामू बनाकर ईयर 1995 में पहुंचा देता है, जहां ये अपने 18 इयर्स ओल्ड फादर से मिलता है, जो डेफ नहीं होता है, बोल सुन सकता है।
하, 이, 찬입니다.
फिर जो केओस मचता है वो बहुत ही फनी है, बहुत ही एंटरटेनिंग है। दोनों की बॉन्डिंग एंड रोमांस इस ड्रामा की जान है, पर साइड में सारे कॉलेज की जान ये भी है, जिस पर पापा का क्रश है एंड जिसके लिए पापा बैंड, पापा तो बैंड बजाएं, पापा बैंड तक स्टार्ट कर देते हैं। बट लड़का अपना आया हुआ है मम्मा पापा की लव स्टोरी स्टार्ट करने और उस एक्सीडेंट को रोकने जिसकी वजह से पापा डेफ हो गए थे। In the middle of the drama यह जुम्मा जो बैंड वाले अंकल की बेटी होती है, उसका बिहेवियर खरबूज से तरबूज हो जाता है अचानक, और ऐसे क्यों है वो तुम ड्रामा देखने पर समझ जाओगे। और फिर इसको इससे प्यार हो जाता है। लड़का अपना बड़ा स्ट्रेस में है भाई, कितने तो उसने काम करने हैं, सिर्फ आशिकी थोड़ी करने आया है। मम्मी को इस डायन से बचाना है, मम्मी को साइन लैंग्वेज सिखाना है, अमीर नाना जी को पटाना है। इन दोनों के सीन्स बहुत ही इमोशनल हैं। इनफैक्ट इसके अपने पेरेंट्स को लेकर जैसे थॉट्स चेंज होते हैं वो खुद हम ऑडियंस के लिए भी आई ओपनिंग जैसा था। हम सबको अपने पेरेंट्स से कुछ ना कुछ शिकायत होती है, बट अगर हमें चांस मिले अपने पेरेंट्स के यूथ डेज में जाने का और उनके स्ट्रगल को देखने का, तब शायद हमें अपने पेरेंट्स की सच्ची कदर होगी। कमिंग ऑफ एज के ड्रामा है, टाइम ट्रेवल ड्रामा होते हुए भी लेस कंफ्यूजिंग है। Brilliant cast, amazing plot and beautiful OSTs. Not just main leads, but each and every actor ने बेस्ट परफॉर्मेंस दी है। अगर तुम मेरा चैनल बड़े टाइम से फॉलो कर रहे हो तो तुमको पता होगा कि I love Choi Hyunwook and मैंने तो मैनिफेस्ट कर रखा था इसके बारे में ऑलरेडी।
लड़का के ड्रामा सीन रूल करेगा फ्यूचर में।
एंड आफ्टर दिस ड्रामा सारा के ड्रामा फैंडम इसका फैन हो गया है। हिम एज हायंग गिल, जिसने I think अपने करियर की सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस दी है।
I'm Your son.
뭐야 뭐야?
युनसू जो mute and deaf character play कर रही है, बट इसने अपनी आंखों से सारे इमोशंस इतनी ब्यूटीफुली शो किए हैं कि इस कैरेक्टर से प्यार हो जाता है। सोलिना दो टोटली डिफरेंट कैरेक्टर्स प्ले कर रही है एंड दोनों कैरेक्टर्स इसने बहुत अच्छे से निभाए भी हैं। एक केओटिक कपल है तो दूसरा cute couple. And K drama history का सबसे ब्यूटीफुल कन्फेशन तुम्हें इस ड्रामा में देखने मिल जाएगा। This watermelon sugar band and its band members are super talented, super cool and super funny.
Viva la vida! Watermelon! Sugar!
Drama की ending bitter sweet but realistic है। ड्रामा राइटर जब Chicago typewriter kill me heal me वाली हो तो तुमको बिटर स्वीटनेस में डूबी हुई बढ़िया सी स्क्रिप्ट ही मिलेगी। ड्रामा के कोट्स कुछ इस लेवल तक अच्छे हैं कि मन कर रहा था एक के ड्रामा कोट्स का इंस्टा पेज भी स्टार्ट कर ही दूं। फिर मुझे अपनी अधमरी रीच याद आ गई और मैंने ये आइडिया ड्रॉप कर दिया। तुमने अगर ये वीडियो बीच में ड्रॉप नहीं कर दिया और पूरा देखा है तो thank you. Also subscribe to my channel, Facebook, Insta पर इन ठिकानों पर मिलूंगी, फॉलो करते पहुंच जाना। ये ड्रामा 2023 का one of the best drama है तो देखना जरूर। बाकी अभी के लिए कहती हूँ तुमको अलविदा। This is the right time to say viva la vida.